हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सबको क्लियर करने वाला हूं sam sankhya. ओके, ये जो sam sankhya है ये आखिर है क्या, तो आइए इसको अब हम समझ ही लेते हैं। गाइस आप सबको क्लियरली दिख रहा है sam sankhya. ओके, इसे इंग्लिश में कहते हैं इवेन नंबर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा मैंने लिख रखा है कि जो भी संख्या में दो से पूरा पूरा भाग लग जाए उसे ही कहते हैं sam sankhya. परिभाषा इतना आसान है कि आप समझ सकते हैं। परिभाषा क्या कह रहा है कि जो भी संख्या में दो से पूरा पूरा भाग लग जाए उसे sam sankhya कहते हैं। गाइज यहाँ पर जैसे में आप देख पा रहे हैं दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस और चालीस। गाइज ये सब क्या है, ये सब हमारे sam sankhya है। इसलिए sam sankhya है क्योंकि यहाँ पर ये सब में अगर हम भाग लगाएंगे दो से ना, तो ये आसानी से पूरा पूरा कट जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम ले लेते हैं बारह। अब बारह में हम जैसे ही यार दो से भाग लगाएंगे तो यार ये आसानी से कट जाएगा, दो छक बारह। तो आप इसे आसानी से समझ सकते हैं। तो जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाएगा उसे ही कहेंगे sam sankhya. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब संख्या क्या है, sam sankhya है। ओके, और गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ये जो संख्या है इस तरह का हम यहाँ पर दे रहे हैं, अब इसको देखकर आप बताइए कि ये sam sankhya है कि नहीं, तो क्या आप बता पाएंगे कि ये सम है कि नहीं? जी हाँ, आप उस समय घबरा जाइएगा। तो आपको मैं एक ट्रिक देता हूँ। ट्रिक क्या है, यहाँ पर मैंने लिख रखा है शॉर्ट ट्रिक। ट्रिक है कि किसी भी संख्या का इकाई अंक में जीरो, दो, चार, छः और आठ अगर रहेगा तो उसे आप समझिएगा कि वो हमारा क्या है, sam sankhya है। तो यहाँ पर इकाई अंक में क्या दिख रहा है आपको, इकाई अंक में जीरो, दो, चार, छः, आठ दिख रहा है। तो भाई साहब इकाई अंक में यहाँ पर नौ है, इसलिए ये हमारा क्या है, sam sankhya नहीं है। तो गाइज sam sankhya को पहचानने का यही ट्रिक है कि लास्ट में अगर जीरो, दो, चार, छः, आठ रहेगा तो उसे हम कहेंगे sam sankhya. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप समझिए ये क्या है हमारा, अब ये हमारा sam sankhya है, इसलिए क्योंकि अंतिम में हमारा क्या है, जीरो है, यानी इकाई अंक हमारा जीरो है, इसलिए हमारा sam sankhya होगा। यहाँ पर मैंने शॉर्ट ट्रिक लिख रखा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीख मिला हो तो यार इस वीडियो के लिए एक लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।